मेरे परिवारजनों, मोदी की एक और गारंटी हर वंचित तक सुविधाएं पहुंचाने की है। Congress कहती है देश के साधन संसाधन पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। हमारे लिए देश के संसाधनों पर पहला हक हमारे गरीबों का है, हमारे वंचितों का है। मोदी के लिए देश में गरीब ही सबसे बड़ी जाति है। हमारी हर गरीब कल्याण योजना के सबसे बड़े लाभार्थी दलित, ओबीसी और आदिवासी परिवार ही है। मोदी ने हर गरीब को पक्के आवास की गारंटी दी है। अभी तक एमपी में लगभग 48 लाख आवास गरीब परिवारों को मिल चुके हैं। जिन साथियों को, और जो यहां आपके परिचित कोई है तो मेरी तरफ से बता देना, जिन साथियों को अभी घर नहीं मिले हैं, 3 दिसंबर के बाद यहां भाजपा की सरकार बनने के बाद फिर से तेज गति से काम चालू करके हर गरीब को पक्का घर देना, ये मोदी की गारंटी है। केंद्र सरकार इसके लिए भी हजारों करोड़ रुपए को मंजूरी दे चुकी है। साथियों, आप में से अनेक साथियों को गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मुफ्त राशन मिल रहा है। कोरोना के इस भयंकर संकट के समय गरीब का घर का चूल्हा जलता रहे, कोई भी बच्चा मेरा देश का भूखा न सो जाए, इसलिए हमने अन्न के भंडार खोल दिए थे और हर 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन देना शुरू किया था। अब ये योजना ये दिसंबर महीने में पूरी हो रही है।
लेकिन मोदी आपके दिल में है और मोदी के दिल में आप है। इसलिए इसलिए मोदी ने तय किया है, इसलिए मोदी का निश्चय पक्का है कि दिसंबर में इस योजना को समाप्त नहीं करूंगा। दिसंबर के बाद पांच साल के लिए इस योजना को आगे बढ़ाऊंगा ताकि मुफ्त राशन आप जैसे परिवारों को मिलता रहे। जिन लोगों को चिंता थी कि दिसंबर में जब योजना खत्म हो जाएगी तब राशन खरीदने का खर्च बढ़ जाएगा, लेकिन अब उन्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। आपकी चिंता करने के लिए दिल्ली में आपका भाई, आपका बेटा, आपका सेवक बैठा है। मुफ्त राशन की योजना से बहुत बड़ी संख्या में दलित, ओबीसी और आदिवासी परिवारों को फायदा हो रहा है। अब आप मुझे बताइए जरा, जवाब देंगे आप लोग? सबके सब जवाब देंगे? मुझे बताइए, ये गरीबों को मुफ्त राशन देने का मोदी का निश्चय सही है? सही है? सही है? मुझे ये काम करना चाहिए, पक्का करना चाहिए। अब आप कहते हैं करना चाहिए, Congress वाले मेरे खिलाफ इलेक्शन कमीशन में मुकदमा दर्ज करने गए, इलेक्शन कमीशन को चिट्ठी दी है कि मोदी ये नहीं कर सकता है, गरीबों को राशन नहीं दे सकता है। भाइयों बहनों, जो आपका राशन छीनने के लिए षड्यंत्र करते हैं, ऐसी Congress को सजा देनी चाहिए, ऐसी Congress को सजा देनी चाहिए। इस चुनाव में सजा देंगे आप, हर पोलिंग बूथ से उसको साफ कर देंगे। भाजपा सरकार ने पांच लाख रुपए तक मुफ्त इलाज का guarantee card, Ayushman Bharat card दिया है। इसके तहत अभी तक एमपी में तैंतीस लाख मरीजों का मुफ्त इलाज हो चुका है। जिन परिवारों का मुफ्त इलाज हुआ है उनमें से पंद्रह लाख से अधिक, यानी आधी से भी अधिक लाभार्थी हमारी माताएं बहनें हैं।
मरीज अस्पताल में भर्ती हुए, अपना इलाज कराया, लेकिन उन्हें एक रुपया भी नहीं देना पड़ा। माताएं बहनें, ये आयुष्मान योजना मैं क्यों लाया हूं पता है? क्योंकि मैं भी गरीब मां का बेटा हूं, मैं गरीबी से निकला हूं, मैंने गरीबी को जिया है और इसलिए मुझे मालूम है कि अगर किसी मां को परिवार में बीमारी आ जाती है तो वो मां घर में कभी किसी को पता नहीं चलने देती कि उसको तकलीफ हो रही है, बीमारी आई है। कितना ही बुखार होगा घर में किसी को पता नहीं चलेगा, वो काम करती रहती है। हमारी माताएं बहनें सोचती है, हमारी माताएं बहनें सोचती है कि अगर बच्चों को पता चल गया कि मुझे कोई बीमारी है, अगर अस्पताल ले गए और पैसे नहीं है तो बच्चे कर्ज में डूब जाएंगे, वो कहीं से पैसे ब्याज से लाएंगे और मेरा इलाज करवाएंगे। अब मेरे बच्चों को मैं कर्जदार नहीं बनाना चाहती और इसलिए मैं कोई इलाज नहीं करवाऊंगी, बच्चों को इलाज का मुसीबत बताऊंगी नहीं। ये हमारे देश की माताओं बहनों का स्वभाव है। वो अपना दर्द किसी को बताती नहीं है, वे दुख सहन करती है। क्यों? पैसे नहीं है, बच्चों पे कर्ज नहीं होना चाहिए। लेकिन आपका ये बेटा दिल्ली में बैठा है, अब आपके बेटे को कर्ज नहीं करना पड़ेगा। आपकी बीमारी के इलाज पांच लाख रुपए तक ये आपका बेटा जिम्मेवारी लेता है। माताएं बहनें।